नमस्कार, तो कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोग के अपने channel study with RAKESH SIR में। तो मित्रों, जैसा कि आप लोग को मालूम है कि कक्षा 12 के लिए भौतिक विज्ञान की जो सीरीज है बहुत बेहतरीन तरीके से चल रही है। जैसा कि उसके 4 वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं हमारे चैनल पे, और हम लोग फटाफट तरीके से उसका रिवीजन कर रहे हैं, न्यूमेरिकल बता रहे हैं आपको, डेरिवेशन बता रहे हैं कौन सा इंपॉर्टेंट है। आप लोग को एक चीज इस चैप्टर में, इस वीडियो में मैं बताने जा रहा हूँ। जैसा कि आपको बता दें, देखिए हमारे पास बहुत कम समय बचा हुआ है, यानी अगर जिस मंथ में बात करें तो 12 से 13 दिन का, उसके बाद वहाँ उस महीने में आपका 14 दिन, लगभग 15 दिन का समय बचा हुआ है। तो समय बहुत कम है और सिलेबस बहुत लंबा है। अगर जी रिवीजन भी हम करना चाहें तो शायद हम प्रत्येक टॉपिक का रिवीजन नहीं कर सकते हैं। तो मैं आपसे एक बात कह रहा हूं कि हम लोग को ये अब देखना है कि कौन सा ऐसा पॉइंट है, कौन सा ऐसा डेरिवेशन है, कौन से ऐसे न्यूमेरिकल है जिसको हमको फोकस करना चाहिए, जिस पे हमको फोकस करना चाहिए। अगर एक बात बताएं आपको, सिलेबस इतना बड़ा है कि कंप्लीट रूप से यदि देखा जाए तो हम पूरे के पूरे सिलेबस का स्टडी हम नहीं कर सकते हैं। जितना आपको करना था आप मेहनत कर चुके हैं, अब बस बारी है रिवीजन करने की। और रिवीजन करने में देखिए आपकी मेहनत और मेरा जो अनुभव है बहुत काम करेगा इसमें। और आपको मैं बताऊंगा कि किस चैप्टर के कौन से आपको पॉइंट टू पॉइंट पढ़ना है, आपको कौन सा पॉइंट आपको पढ़ना है, ठीक है ना। देखिए एक बात समझिए, ये पहला चैप्टर का ये जो इम्पोर्टेंट जितने क्वेश्चन है, कि जितने आपके डेरिवेशन है, मैं यहाँ लिखा हूँ, चूंकि ये शॉर्ट रूप में मैं लिखा हूँ, इसमें मैं आपको बताऊंगा इसमें क्या चीज आपको और कितना पढ़ना है, ठीक है। ऐसा ही प्रत्येक चैप्टर का मैं वीडियो अपलोड करूंगा कल से। आज ये पहले चैप्टर का बता रहा हूँ, कल से प्रत्येक वीडियो में दो दो चैप्टर का हम जितने सारांश हैं, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो मैं बताने जा रहा हूँ। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप हुए, स्किप किए हुए और अंत तक जरूर देखिए। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, और कमेंट आप लोग करते नहीं है, वीडियो तो देख लेते हैं लेकिन कमेंट करके आप जो भी फीडबैक है अपना दे सकते हैं, जो भी सजेशन है आप अपना दे सकते हैं। और जिस चीज का आपका जरूरत है, जो सब्जेक्ट आपका कमजोर है और चाहते हैं कि उस चीज का स्टडी हो, तो आप कमेंट करके जरूर बताइए। आइए हम लोग देखते हैं। इसमें देखिए पहला नियम क्या है, तो पहला जो क्वेश्चन है वो है कूलाम का नियम। यानी कूलाम का नियम पहला चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, क्योंकि इसी के आधार पर जितने सारे डेरिवेशन होते हैं सबका जो बेस है वो कूलाम का नियम है। इसमें आपको कूलाम का नियम याद रखना है, और कूलाम का नियम याद रखने के साथ साथ यहाँ से एक पॉइंट याद रखिएगा, एप्सिलॉन जीरो का मात्रक और बीमा कई बार बहुविकल्पीय क्वेश्चन में पूछा जा चुका है, याद रखिए। एप्सिलॉन जीरो का मात्रक और बीमा, मेरी बात एकदम कान खोल कर सुन लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। कूलाम का नियम के साथ साथ एप्सिलॉन जीरो का मात्रक और बीमा बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान दीजिएगा।
वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक और सूत्र, क्योंकि छोटे छोटे न्यूमेरिकल भी इससे पूछे जाते हैं। वैद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता होती है, यानी आप लोग को मालूम होगा is equal to F by Q zero, इसका मात्रक और सूत्र आप लोग एकदम रट्टा मारिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसी से एक रिलेटेड और टॉपिक है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता और विभवांतर में संबंध। इसको यहाँ नोट नहीं किए हैं, हम जो भी बोलेंगे बोले कि ये शॉर्ट फॉर्म है, यानी ये छोटे छोटे पॉइंट हम लिखे हैं ताकि आपको समझा सकें हम, ठीक है ना। और आपको नोट करना है, जो हम बोल रहे हैं उसको ध्यान से सुनिए और उसको नोट कीजिए, और इतना ही पढ़ना है, एक बात दिमाग में बैठा लीजिए, क्योंकि आप पहली बार बारह में आए, लेकिन चौदह साल का एक्सपीरियंस है बाबू इस क्षेत्र में, और बारहवीं का हमको फिजिक्स पढ़ाते हुए चौदह साल हो गया, तो हमको इतना अनुभव है कि कौन सा क्वेश्चन जो है कितनी बार आया है और कौन से क्वेश्चन की आप तैयारी करेंगे तो उससे बाहर जाएगा ही नहीं। तो <clears throat> विश्वास कीजिए, और आप लोग इससे ज्यादा आपको नहीं पढ़ना है क्योंकि समय बहुत कम है। और अभी आपको बताया कि सिलेक्शन उसी का होता है या वही आदमी सफल होता है जो यह जान लेता है कि हमको पढ़ना क्या है और छोड़ना क्या है। बस दिमाग में एक बात बैठाइए कि हम लोग को गधे जैसे मेहनत नहीं करना है, स्मार्ट वर्क करना है, ठीक है ना, घोड़े जैसे मेहनत करना है, यानी कि दिन रात पढ़ते रहिए पढ़ते रहिए, पता लगा कि समय भी समाप्त हो गया, सिलेबस भी पूरा नहीं हुआ। हमको ऐसा काम करना है घोड़े जैसा, ठीक है ना, कि एकदम जितना ही समय पढ़ रहे हैं उसमें से क्वेश्चन आपका बने ही बने, बाहर से कहीं से क्वेश्चन ना आए। तो ये इस बात को ध्यान में रखिएगा आप लोग, ठीक है ना। तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता और मात्रक, इसके साथ साथ इसका सूत्र भी आप लोग याद रखिएगा। और एक रिलेशन बताएं कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता और विभवांतर में जो संबंध होता है, ठीक है ना, उसको आप लोग डेरिवेशन को याद रखिएगा। गॉस का प्रमेय जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पे हम लिखे हैं यहाँ पे सात वर्ष, यानी ये कंटिन्यू सात वर्ष पूछा गया है गॉस का प्रमेय, यानी सोच लीजिए इतना इंपॉर्टेंट है गॉस का प्रमेय और इसके अनुप्रयोग। जैसा कि यहाँ पे देख रहे होंगे, यहाँ इसके अनुप्रयोग हम लिखे हैं, तो गॉस का प्रमेय और इसका अनुप्रयोग बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। उसके बाद वैद्युत द्विध्रुव, तो क्या केवल हमको वैद्युत द्विध्रुव ही पढ़ना है? नहीं, केवल वैद्युत द्विध्रुव नहीं पढ़ना है, वैद्युत द्विध्रुव से संबंधित दो पॉइंट आपको बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको ध्यान देना है। वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य, वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य और वैद्युत द्विध्रुव के कारण उत्पन्न बल युग्म का आघूर्ण, जैसे आप लोग पढ़े होंगे tau equal to P into E sine theta, ठीक है ना। तो ये दोनों टॉपिक वैद्युत द्विध्रुव से संबंधित बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। वैद्युत द्विध्रुव और वैद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य और वैद्युत द्विध्रुव के कारण उत्पन्न बल युग्म का आघूर्ण, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बस आपका रिवीजन करना है, बहुत आसान डेरिवेशन होता है। यदि आपको ऐसे इस इन टॉपिकों में कोई दिक्कत होता है तो आप कमेंट करके आप बता सकते हैं कि हमको इस टॉपिक में दिक्कत हो रहा है, सरल विधि से हम डेरिवेशन करना आपको बता देंगे कि किस हिसाब से आप आसानी से डेरिवेशन को कर सकते हैं, ठीक है ना।
वैद्युत फ्लक्स, इसका क्या चीज सबसे ज्यादा पूछा जाता है, याद रखिएगा, वैद्युत फ्लक्स का सबसे ज्यादा पूछा जाता है मात्रक और बीमा, याद रखिए। वैद्युत फ्लक्स का सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला जो प्रश्न है कि वैद्युत फ्लक्स का मात्रक बताइए और वैद्युत फ्लक्स की बीमा बताइए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वैद्युत फ्लक्स का मात्रक और बीमा। और गॉस के नियम का जो अनुप्रयोग है उसी पर आप उन लोग को बताए हैं कि अनंत लंबाई के चालक तार के कारण जो उत्पन्न होता है वैद्युत क्षेत्र, उसका डेरिवेशन कई बार एग्जाम में पूछा गया है। लगभग आपको बता दें इंपॉर्टेंट है बहुत, ये हमको लग रहा है कि पांच साल लगातार ये पूछा गया है कि अनंत लंबाई के चालक तार के कारण जो है उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात कीजिए। और उतना ही उससे थोड़ा सा कम, एक तरह से मानकर चलिए दो तीन साल ये पूछा है, इसके पिछले साल की बात बता रहे हैं, ये जस्ट मान लीजिए एक साल तो आपका पेपर हुआ नहीं, आप ही लोग हैं, ठीक है, प्रमोट कर दिया गया था, लेकिन उससे पीछे आप जाकर देखिए, प्रीवियस ईयर पेपर उठाइए और क्वेश्चन देखिए और मैच कराइए, आप इस वीडियो से मैच कराइए कि ये जितनी बातें हम बता रहे हैं क्या ये सही में बता रहे हैं या झूठ बता रहे हैं, और कमेंट करके आप बताइए कि नहीं ये सही है या गलत है, ठीक है ना। उसके बाद आवेशित चादर के कारण उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इन दोनों में सबसे इंपॉर्टेंट ये है, कई बार पूछा गया प्रश्न है, ठीक है ना। ये पहला चैप्टर के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं और आपको मैं बता रहा हूं कि न्यूमेरिकल हल करा रहे हैं हम पहले चैप्टर का, उसमें दो वीडियो अपलोड कर दिए हैं, एक वीडियो और उसका लेकर आएंगे हम इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल का। उसके बाद हम लोग कल से जो वीडियो बनेगा उसमें हम दो दो चैप्टर का इंपॉर्टेंट पॉइंट बताएंगे, जितने इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है दो दो चैप्टर के बताएंगे, उसको नोट डाउन कीजिए और लग जाइए आप लोग अपनी तैयारी में, क्योंकि समय है नहीं। अरे ये जो समय है लगभग मानकर चलिए फिर से कभी आने वाला नहीं है, तो इस समय को बर्बाद मत कीजिए आप लोग, पूरा दिनों रात लग जाइए और मेहनत कीजिए। कंफर्म है कि आपका परसेंटेज भी बहुत बेहतरीन बनेगा और जहां भी हैं आप पढ़ रहे हैं, आप अपने क्लास के और अपने स्कूल के, अपने विद्यालय के, अपने संस्था के आप टॉपर बनेंगे। तो इसी उम्मीद के साथ मैं आज वीडियो को यहीं पे समाप्त कर रहा हूं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए आप लोग का अपना channel study with RAKESH SIR.